नमस्कार दोस्तों, चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, एक आज रेलवे के बारे में न्यूज़ है कि जो रेलवे में अब वैकेंसी फुलफिल होगी वो UPSC के माध्यम से होगी। जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष वी के यादव ने जानकारी दी। अब पाँच विशेषज्ञों के तहत भर्ती की जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो पहले RRB करती थी, अब UPSC कराएगी। देखिए इसमें क्या नया बदलाव हुआ है उसको देखते हैं। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष वी के यादव ने गुरुवार को बताया कि रेलवे में अब से सभी नई भर्तियां UPSC सिविल सेवा परीक्षा के तहत परीक्षा के माध्यम से पांच विशेषताओं के तहत होंगी। संघ लोक सेवा आयोग के अन्य अभ्यर्थियों की तरह ही रेलवे में नौकरी के इच्छुक अभ्यर्थियों को पहले प्राथमिक परीक्षा देनी होगी। यानी कि अगर आप रेलवे में जॉब करना चाहते हैं तो पहले UPSC के तहत जो एक मेन पेपर होगा उसको देना होगा। परीक्षा के बाद वे पांच विशेषताओं विशेषज्ञताओं के तहत IRMS Indian railway management service को चुन सकते हैं। इन पांच विशेष विशेषज्ञताओं में से तकनीकी के तहत चार इंजीनियरिंग, एक सिविल, मैकेनिकल, टेलीकॉम, इलेक्ट्रिकल और एक गैर तकनीकी होगा। गैर तकनीकी में लेखा कार्मिक और लेखा कार्मिक और यातायात क्षेत्र की नियुक्तियां होंगी। यादव ने कहा इसकी विस्तृत रूपरेखा तैयार की जाएगी, लेकिन ऐसा है कि अभ्यर्थी प्राथमिक परीक्षा देंगे और फिर अपनी पसंद चुनेंगे। पहले आपको एक पेपर कंपलसरी होगा सबके लिए, वो देना पड़ेगा। उसमें अगर पास होते हैं फिर आपको अपने हिसाब से स्पेशलाइजेशन चुनना होगा। उन्हें IRMS परीक्षा में शामिल होने का भी विकल्प दिया जाएगा। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष ने कहा, हम पांच विशेषज्ञताओं के तहत हमारी भर्ती को स्पष्ट करते हुए उसका मांग पत्र भेजने वाले हैं। इनमें चार इंजीनियरिंग और एक गैर इंजीनियरिंग का है। चार इंजीनियरिंग में सिविल है, मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है और टेलीकम्युनिकेशन है। गैर इंजीनियरिंग वालों में कला संकाय के लोग नियुक्ति पा सकते हैं। गैर इंजीनियरिंग में जैसे एनटीपीसी की वैकेंसी होती है, इनकी बात कर रहे हैं लोग। देखिए इसमें रेलवे में अब जो चेयरमैन होते थे उसके स्थान पर अब सीईओ नियुक्त होंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ है कि अब जो रेलवे की वैकेंसी होगी UPSC के थ्रू होगी। UPSC के थ्रू एक पेपर मेंस का होगा और अगर आप मेंस में क्वालिफाई हो जाते हैं तो उसके बाद आपको चूज करना होगा कि किस स्पेशलाइजेशन में आप एग्जाम देंगे। ठीक है दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you दोस्तों।